Hi everyone, welcome back to this channel JR Mantra. आज हम देखने वाले हैं भूगोल पाठ योजना और आज का हमारा टॉपिक है उद्योग धंधे। तो आज हम इस वीडियो को कवर करने वाले हैं इस टॉपिक पर, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले यहाँ पर आप लिखेंगे पाठ योजना नंबर, आपका जो भी लेसन प्लान नंबर होगा यहाँ पर आप फिल करेंगे। ये मेरा 50 लेसन प्लान है, इसके पहले मैंने आपको 49 लेसन प्लान प्रोवाइड किए हुए हैं, तो आप उसे देखे होंगे, आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा और आज का ये वीडियो भी आपके लिए बहुत हेल्पफुल होने वाला है। फिर आप यहाँ पर लिखेंगे विद्यालय का नाम, आपकी टीचिंग स्कूल में लगी होगी, आप उस स्कूल का नाम लिखेंगे। देन आप यहाँ पर लिखेंगे छात्राध्यापक या छात्राध्यापिका का नाम, यहाँ पर आप अपना नाम फिल करेंगे। फिर आप इस तरीके से स्ट्रक्चर बनाएंगे, इसमें दिनांक, दिन, कक्षा, वर्ग, विषय, चक्र और अवधि। इसमें देखिए आपका जिस दिनांक को टीचिंग लगी होगी आपकी वो आप लिखेंगे, फिर जिस दिन लगी होगी दिन लिख लेंगे। फिर आप कक्षा लिखेंगे, कक्षा में आप सिक्स सेवन एट नाइन में पढ़ा सकते हैं। फिर आपका वर्ग, आपकी क्लास का कौन सा वर्ग है, कौन सा सेक्शन है, ये आप लिखेंगे। इसके बाद आप यहाँ पर विषय लिखेंगे, विषय में आपका भूगोल हो जाएगा। चक्र में आपके क्लास का कौन सा पीरियड है ये आप लिखेंगे। फिर आपकी अवधि 40 मिनट हो जाएगी यहाँ पर, 35 से 40 मिनट। फिर आपका आता है आगे प्रकरण, और आज का हमारा प्रकरण है उद्योग धंधे। देन आप आगे देखें सामान्य उद्देश्य मीन्स जनरल ऑब्जेक्टिव्स या जनरल एम्स। यहाँ पर क्या होता है, आपका जो आज का भूगोल शिक्षण है, तो ये भूगोल शिक्षण से आप बच्चों में क्या-क्या चीज़ें डेवलप करते हैं, उनमें किन-किन चीज़ों का विकास करते हैं, इसे हम कहते हैं सामान्य उद्देश्य। तो यहाँ पर पूर्ववत लिखा हुआ है, क्योंकि आप जब बीएड या डीएलएड कर रहे होते हैं तो आपको फिफ्टी, तो आपको ट्वेंटी लेसन प्लान बनाने होते हैं। इन ट्वेंटी लेसन प्लान्स में सारे में ये जो सामान्य उद्देश्य होता है वो सेम होता है, फिर फाइव टू सिक्स पॉइंट जो होते हैं वो सेम होते हैं, इसीलिए यहाँ पर पूर्ववत लिख दिया जाता है क्योंकि बार-बार ना लिखना पड़े। फिर आपका आता है आगे विशिष्ट उद्देश्य। विशिष्ट उद्देश्य क्या है, इसमें देखिए आपके कुछ पॉइंट दिए हुए हैं। विशिष्ट उद्देश्य मीन्स होता है जो आज आ, आपका जो टॉपिक है, ये टॉपिक पढ़ाने से आप बच्चों में क्या-क्या चीज़ें डेवलप करेंगे, उनमें किन-किन चीज़ों का विकास करेंगे, तो हम इसे कहते हैं विशिष्ट उद्देश्य। तो यहाँ पर देखिए कुछ पॉइंट्स हैं। बच्चों को उद्योग धंधे के बारे में जानकारी प्रदान करना, बच्चों को उद्योग धंधों के प्रकार के बारे में बताना, छात्र कृषि के बारे में जान सकेंगे, विद्यार्थियों में उद्योग धंधों के महत्व को जानने में उनकी जो रुचि है वो उत्पन्न करना, विकास हो सकेगा उनकी रुचियों में, ये सारी चीज़ें हो जाती हैं आपके विशिष्ट उद्देश्य में। फिर है आपका पूर्व ज्ञान। पूर्व ज्ञान में इसमें देखिए छात्र छात्राएं उद्योग धंधे के विषय में सामान्य जानकारी रखते हैं, मीन्स बच्चे कुछ ना कुछ जानकारी रखते होंगे इस टॉपिक के बारे में, ये आप बच्चों से एक्सपेक्ट करते हैं।
फिर आपका सहायक सामग्री मीन्स आपका जो टीचिंग मटेरियल एड्स होता है, जैसे कि चौक, डस्टर, लपेट श्याम पट, पॉइंटर, चार्ट एक्सेट्रा, ये सारी चीज़ें हो जाएंगी आपकी। इसके बाद देखिए आगे आपका आता है नेक्स्ट में प्रस्तावना। प्रस्तावना क्या होता है, आप बच्चों से कुछ इजी क्वेश्चन पूछते हैं, कुछ ऐसे क्वेश्चन पूछते हैं जो बच्चों के पूर्व ज्ञान से संबंधित हो, बच्चे उसका आंसर कर पाएँ और सारे क्वेश्चन आंसर एक दूसरे से रिलेटेड होने चाहिए, संबंधित होने चाहिए, इसकी आपको ध्यान रखना है ये बातें। तो देखिए आप क्वेश्चन पूछेंगे, भारत की अधिकांश जनसंख्या कहाँ निवास करती है, तो बच्चे कहेंगे गांव में। फिर आप क्वेश्चन पूछेंगे गांव के लोगों का मुख्य व्यवसाय क्या है, तो बच्चे कहेंगे कृषि। फिर आप क्वेश्चन पूछेंगे कृषि के द्वारा प्राप्त पदार्थों का उपयोग कहाँ किया जाता है, तो बच्चे कहेंगे उद्योग धंधों में। फिर आप क्वेश्चन पूछेंगे उद्योग धंधे के बारे में आप क्या जानते हैं, तो यहाँ पर समस्यात्मक आ जाएगा, बच्चे आंसर नहीं कर पाएंगे। अब आप उद्देश्य कथन कहेंगे, तो बच्चों आज हम सब उद्योग धंधों के बारे में अध्ययन अध्यापन का कार्य करेंगे। ये आप क्या करेंगे, बच्चों को स्टेटमेंट देंगे। इसके बाद आप देख रहे हैं प्रस्तुतिकरण है। प्रस्तुतिकरण क्या होता है, आप बच्चों के सामने किस तरीके से अपने इस टॉपिक को प्रेजेंट करते हैं, किस तरीके से कौन सी शिक्षण विधियों का प्रयोग करते हैं, किस तरीके से आप ब्लैक बोर्ड वर्क करते हैं, कौन से इसमें आप क्वेश्चन पूछेंगे बोध प्रश्न के रूप में, ये सारी चीज़ें हो जाती हैं आपकी प्रस्तुतिकरण में। तो देखिए इसमें कुछ आपके टॉपिक्स हैं, जो भी आपके जो कॉलम्स हैं उसे आप देख लीजिए पहले। शिक्षण बिंदु, छात्राध्यापक या छात्राध्यापिका कथन, विद्यार्थी क्रिया और श्यामपट्ट कार्य। देखिए जो शिक्षण बिंदु होता है मीन्स आप अपने इस टॉपिक को पूरा तो एक्सप्लेन कर नहीं देंगे एक ही बार में, आप अपने इस टॉपिक को पार्ट्स पार्ट्स में डिवाइड करेंगे ताकि बच्चों को आप आसानी से समझा सकें अपने इस टॉपिक को, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए आप सबसे पहले बताएंगे उद्योग धंधे के बारे में कि ये होता क्या है। जब भी आप एक्सप्लेन कर रहे होते हैं, व्याख्या दे रहे होते हैं, तो यहाँ पर आपकी व्याख्यान विधि का प्रयोग हो रहा होता है। जब भी आप प्रश्न करेंगे तो वहाँ पे प्रश्नोत्तर विधि का प्रयोग होगा। तो ये सारी चीजें आपको ध्यान देनी है कि कौन सी विधि कब यूज करनी है। और इसमें देखिए लास्ट में आपका है श्यामपट्ट कार्य। इसमें जो भी इम्पोर्टेंट पॉइंट्स होंगे आपके एक्सप्लेनेशन के, वो सारे आप ब्लैक बोर्ड पर लिखते जाएंगे, ठीक है। वही चीज़ें यहाँ पर आप लिख लीजिएगा, यहाँ पर लिखा नहीं हुआ है। श्यामपट्ट कार्य में इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को आप इंडिकेट कर देंगे, थोड़ा बहुत लिख देंगे। तो देखिए कृषि के द्वारा हम खाद्यान्न वस्तुओं को उगाते हैं, उद्योगों के द्वारा वस्तुओं को बनाया जाता है, कृषि उद्योगों को कच्चा माल उपलब्ध कराती है, उद्योग कृषि को पक्का माल जैसे यंत्र, रासायनिक खाद्य उपलब्ध कराती है। उद्योग धंधे के प्रकार में हम देखेंगे वस्तु निर्माण उद्योग एक महत्वपूर्ण क्रिया है। इन उद्योगों को उनके स्तर के अनुसार डिवाइड किया गया है, जैसे आपका लघु उद्योग हो गया, कुटीर उद्योग हो गया। तो यहाँ पर आप सबसे पहले लघु उद्योग के बारे में बताएंगे। लघु लघु उद्योग वह उद्योग होती है जिसमें हम पूंजी, श्रम व छोटी छोटी मशीनों की आवश्यकता होती है उसमें हमें, और इसे क्या कहते हैं, लघु उद्योग कहते हैं। कुटीर उद्योग क्या है, जो उद्योग घर में स्थापित किया जाता है उसे कुटीर उद्योग कहते हैं। यह उद्योग श्रमिक अपने घरों से स्थापित करता है। इसमें जूट, लकड़ी, बेत, बांस, पीपल, पत्थर आदि को कच्चे माल के रूप में प्रयोग किया जाता है। खादी, हथकरघा, चर्म उद्योग, कालीन एवं दरी की बुनाई होती है। इस तरीके से आप बच्चों को एक्सप्लेन कर देंगे। अब आपका देखिए आता है आपका बोधात्मक प्रश्न, मीन्स अब आप यहाँ पर प्रश्नोत्तर विधि का प्रयोग करेंगे। तो आप बच्चों से प्रश्न पूछेंगे, खाद्यान्न वस्तुओं को कहाँ से प्राप्त किया जाता है, उद्योग धंधे कितने प्रकार के होते हैं, जो उद्योग घर में स्थापित किया जाता है उसे हम कौन सा उद्योग कहते हैं। इस तरीके से आप कुछ क्वेश्चन पूछ लेंगे और बच्चे उसका आंसर करेंगे। अब आपका आता है पुनरावृत्ति के प्रश्न। आप और भी क्वेश्चन पूछते हैं इसमें, तो आप क्वेश्चन जो भी आपको पुटअप करना होगा यहाँ पर आप पुटअप कर लीजिएगा। फिर आपका आगे आता है निरीक्षण कार्य। जैसा कि मैंने आपको बताया, आप श्यामपट्ट कार्य में क्या करेंगे, जो भी आपके एक्सप्लेनेशन के जो इम्पोर्टेंट पॉइंट्स होंगे वो आप ब्लैक बोर्ड पर इंडिकेट करते चलेंगे, लिखते चलेंगे। अब वो सारी चीज़ें आप बच्चों से बोलेंगे अपनी अपनी नोटबुक में लिखने के लिए, ठीक, और ताकि आप इंस्पेक्शन वर्क कर, कर सके, क्लास में राउंड ला के देख सके कि सारे बच्चे लिख रहे हैं कि नहीं। तो यहाँ पर देखिए छात्राध्यापक विद्यार्थियों को श्यामपट्ट पर लिखे हुए जो भी चीज़ें हैं उसको अपने नोटबुक में उतारने को कहेंगे और क्लास में राउंड ला के देखेंगे कि सारे बच्चे लिख रहे हैं कि नहीं। नेक्स्ट आता है आपका गृह कार्य। यहाँ पर आप होमवर्क दे देंगे बच्चों को, उद्योग धंधे क्या है और उसके प्रकारों का वर्णन कीजिए और याद करके आइएगा। तो ये आपका हो जाता है होमवर्क। आई होप कि आपको ये lesson plan समझ में आया होगा, इजी रहा होगा और आई होप कि आप अंडरस्टैंड किए होंगे अच्छे तरीके से कि किस तरीके से पॉइंट्स बनाना है, किस तरीके से बच्चों से क्वेश्चन पुटअप करना है, किस तरीके से आपको lesson plan बच्चों को पढ़ाना है। तो आप बच्चों को इजी तरीके से एक्सप्लेन करेंगे। ऐसा नहीं कि आप बहुत टफ पूरा किताबी लैंग्वेज आप पूरा क्या कर दे रहे हैं, बुकिश लैंग्वेज को पुटअप कर दे रहे हैं बच्चों के सामने, बुकिश लैंग्वेज को आप एक्सप्लेन कर दे रहे हैं, बच्चे उसको समझ भी नहीं पा रहे। नहीं, आपको इजी लैंग्वेज में, ठीक है, सरल शब्दों में बच्चों को एक्सप्लेन करना होगा। तो ये हो गया आपका ये lesson plan यहाँ तक एंड। तो अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा। और अगर आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर चुके हैं और ये वीडियो पूरा देखे हैं तो आप please like share and comment करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। एक कमेंट कर दीजिएगा करिए, प्लीज़ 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 गाइस, एक कमेंट कर दीजिएगा। तो हमारा जो नेक्स्ट होगा टॉपिक वो होगा कृषि, तो हम ये देखेंगे नेक्स्ट टॉपिक में। तो हम मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much guys for watching this video.